लोकसभा चुनाव 2019 में बहुजन समाज पार्टी ने प्रत्याशियों की घोषणा के साथ जमीनी स्तर पर प्रचार अभियान शुरू कर दिया है। सपा और रालोद से गठबंधन के बाद पार्टी इस बार गोरखपुर बस्ती मंडल की नौ में से छह सीटों पर मैदान में है। सलेमपुर लोकसभा सीट सभी दलों के लिए प्रतिष्ठा बन गई है। इस सीट पर कांग्रेस से डॉक्टर राजेश कुमार मिश्र व सपा बसपा गठबंधन से आरएस कुशवाहा पहली बार ताल ठोक रहे हैं। उनके चुनाव मैदान में उतरने से मुकाबला रोमांचक हो गया है। वाराणसी के पूर्व सांसद डॉक्टर राजेश पहली बार सलेमपुर से उम्मीदवार है। वाराणसी की राजनीति में उनकी दखल है। बीएचयू से राजनीति की शुरुआत करने वाले डॉक्टर राजेश मिश्र दो बार एमएलसी रहे हैं। एमएलसी रहते ही वाराणसी से 2004 में कांग्रेस से सांसद चुने गए। अब वह अपनी जन्मभूमि से पहली बार चुनाव मैदान में उतरे हैं। इसी तरह बसपा के प्रदेश अध्यक्ष आरएस कुशवाहा सपा बसपा गठबंधन से पहली बार ताल ठोक रहे हैं। वह लखीमपुर खीरी के रहने वाले हैं और बसपा से वह स्थापना काल से जुड़े हैं। वो बसपा के प्रदेश सचिव, महासचिव, मंडल, जोन इंचार्ज, मुख्य जोन इंचार्ज समेत महत्वपूर्ण पदों पर रह चुके हैं। बसपा सुप्रीमो मायावती ने मई 2018 में उन्हें प्रदेश अध्यक्ष की ज़िम्मेदारी दी थी। वह सपा से वर्ष 2002 में निघासन लखीमपुर खीरी से विधायक व 2010 से 16 तक एमएलसी रह चुके हैं। दोनों नेता राजनीति के मजे हुए खिलाड़ी है, लेकिन सलेमपुर की यह सियासी पिच उनके लिए नहीं है। भाजपा उम्मीदवार रविंद्र कुशवाहा यहां से दूसरी बार मैदान में है। वो 2014 के लोकसभा चुनाव में यहां से सांसद चुने गए थे। भाजपा को इस बार भी जहां मोदी मैजिक पर भरोसा है, वहीं कांग्रेस व सपा बसपा गठबंधन प्रत्याशी अपने अपने पक्ष में समीकरण बनाने के दावे कर रहे हैं। इस क्षेत्र में आरएस कुशवाहा लोगों की पहली पसंद बने हैं। इस सीट पर दलित, मुस्लिम और कुशवाहा मतदाताओं की संख्या 60 फ़ीसदी से अधिक है, जो बीएसपी के पक्ष में है।